Hello guys, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. बच्चों, आज हम लोग बात करेंगे नाइन्थ क्लास की हिंदी की वर्कशीट, जो कि 9 अप्रैल की है बेटा। ये नाइन्थ की लास्ट वर्कशीट है। सारी वीडियोस हमने इस हफ्ते की आपको अवेलेबल करा दी हैं, फर्स्ट क्लास से लेकर नाइन्थ क्लास तक की। देखिए, यहाँ पर डेंगू फैलने वाली बीमारी ये हमें बताना होगा और ये बताना होगा कि डेंगू के मच्छर साफ पानी में पलता है या पनपता है। ये आपके सामने लिखी हुई लाइन जो हमारे आसपास एकत्रित होता है, जैसे कूलर में, गमले में, बर्तनों में, पुराने टायर में। इसके बारे में टीवी में भी बहुत ऐड आती है। बारिश के दिनों में सामान्यतः कई जगहों पर पानी इकट्ठा होने से एडीज मादा जो मच्छर होती है वह अंडे देती है और एक सप्ताह में इनकी फौज तैयार हो जाती है। इस तरह इनकी संख्या बढ़ती है। डेंगू जानलेवा बीमारी है, इसके बचाव का सबसे सही तरीका है सावधानी। हमें अपने आसपास पानी इकट्ठा ही न होने दें तो इस मच्छर को पनपने से हम रोक सकते हैं और डेंगू के खतरे को हम क्या कर सकते हैं बेटा, कम। तो हमें क्या करना होगा कि हमें ऐसी जगहों की पहचान करनी चाहिए जहाँ पानी इकट्ठा होता है और उसे रोकने का उपाय करें। अगर यह संभव ना हो तो पानी में थोड़ा मिट्टी का तेल डालें। इससे हम न केवल अपने और अपने परिवार का बचाव कर सकते हैं बल्कि अपने आसपास के लोगों का भी डेंगू से बचाव कर सकते हैं। पहला सवाल है बेटा, डेंगू के मच्छर कहाँ पैदा होते हैं, कुछ उदाहरण दे, तो उसका आंसर हो गया ये। दूसरा सवाल है बेटा, बारिश के दिनों में मच्छरों के पनपने का क्या कारण है? तो बारिश के दिनों में मच्छर के पनपने का क्या कारण है? पानी के इकट्ठा होना, यानी कि यहाँ से यहाँ तक फौज तैयार हो जाती है, उनकी संख्या बढ़ती है। तो ये हो जाएगा सेकेंड। तीसरा क्वेश्चन है, डेंगू फैलने का क्या कारण है? आइए आंसर देखते हैं। तो देखो बेटा, तीसरे क्वेश्चन का आंसर, डेंगू फैलने का कारण मच्छर का काटना, एडीज मच्छर का काटना तथा पानी का इकट्ठा होना जिससे मच्छर पनपते हैं। आइए चौथा सवाल देखते हैं। चौथा क्वेश्चन है बेटा, डेंगू से बचाव के लिए हमें क्या करना चाहिए? तो डेंगू के बचाव से लिए हमें क्या करना चाहिए? ऐसी जगहों की पहचान करनी चाहिए, संभव हो तो मिट्टी का पानी डालना चाहिए, पानी में मिट्टी का तेल डालना चाहिए। पांचवा, अगर आपके आसपास पानी जमा होता है तो आप क्या करेंगे? आइए देखते हैं। अगर मेरे या हमारे पास, हमारे आसपास कहीं पानी इकट्ठा होता है तो मैं उसमें मिट्टी का तेल डालूंगा तथा तो प्रयास करूंगा कि वहाँ पर पानी इकट्ठा न हो। आपसे यहाँ पे एक दूसरी गतिविधि भी पूछी गई है कि डेंगू से बचाव के उपायों को दर्शाते हुए चित्र बनाइए। आइए देखते हैं, आपको चित्र दिखाता हूँ। तो बेटा आप ये चित्र देख पा रहे होंगे कि डेंगू के बचाव में हम क्या क्या कर सकते हैं। कम से कम हफ्ते में एक बार कूलर और अन्य छोटे कंटेनर से पानी निकाल सकते हैं। मच्छरों के काटने से बचने के लिए दिन के समय एयरसोल का इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसे कपड़े न पहने जिसमें भुजाएं और टांगें खुली हों। दिन के दौरान सोते समय मच्छर निरोधक अथवा मच्छरदानी का प्रयोग कर सकते हैं। तो बच्चों, इसी के साथ हमारी ये वाली वर्कशीट पूरी हो गई। Thank you so much for watching the video. Please subscribe to channel and keep supporting us.